रेलवे के एलपी और टेक्नीशियन की वैकेंसी को बढ़ाने को लेकर देखिए पटना के सभी आपके जितने भी दिग्गज गुरुजी हैं वो आज रेलवे बोर्ड गए थे। वहां पर अधिकारियों से क्या कुछ बातें हुई सर की चलिए सर से बात करते हैं। और देखिए सभी आपके जितने भी गुरुजी हैं सभी हैं सभी लोग गए थे बोर्ड, क्या कुछ बातें हुई, क्या कुछ आश्वासन मिला और क्या कुछ आगे होने वाला है, सर से बातें करते हैं। आ, सर क्या बातें हुई सर, आपने जाते हैं क्या सवाल किया? सबसे बड़ा प्रश्न जो है वैकेंसी को बढ़ाने को लेकर आपका क्या प्रश्न था सर? सबसे बड़ा, सबसे पहला प्रश्न।
देखिए, उन लोगों का कहना था कि हम लोग अब हर साल इतनी वैकेंसी देंगे, तो हमारा कहना ये था कि पिछले छह साल का वैकेंसी को जोड़ के पहले दे दीजिए, तब आगे का हिसाब किताब हम लोग करेंगे। पीछे का जो छह साल का वैकेंसी है उसको जोड़ के अभी दे दीजिए, आगे हर साल देते रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो सारी चीजें हुई है कि एज रिलैक्सेशन पे बात हुआ है, उसके बाद कोरोना को लेकर के जो एज का फैक्टर है वो एज रिलैक्सेशन मिलना चाहिए बच्चों को, टेक्नीशियन की बहाली मिलनी चाहिए, ग्रुप डी का आप कैलेंडर जारी कीजिए, एएलपी का वैकेंसी आप बढ़ाइए, क्योंकि छः साल में ये जो आप ऊँट के मुंह में जीरा का फोरन दीजिएगा उससे काम नहीं चलेगा। सत्तर लाख पचहत्तर लाख एप्लीकेंट्स हैं और छप्पन सौ वैकेंसी है। तो इन सब मुद्दों पर बात हुई है और उन्होंने आश्वस्त किया है कि रेलवे मिनिस्ट्री भी इस पर संज्ञान ले रही है और जो ट्वीट Twitter कैंपेन हम लोग चलाए थे वो सफल भी रहा है, वहां तक बातें गई हैं और बहुत जल्द कुछ ना कुछ निकल कर आएगा। तो हम लोग कल तो राम मंदिर का वो है प्राण प्रतिष्ठा है, तो उसमें सब लोग मंत्री लोग भी बिजी हैं और बिना मंत्री के सिग्नेचर के ही होगा नहीं। तो एक दिन कल और एक दिन उसके आगे यानी तेईस चौबीस तक हम लोग चौबीस तक इंतजार करेंगे और जरूर उधर से एक नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलेगा।
सर कितना उम्मीद जगा है बात करने के बाद?
देखिए, बात करने के बाद उम्मीद पूरा जगह है और जो भी होगा स्टूडेंट के लिए बेहतर ही होगा। और ये बात जो है पूरा दिल्ली तक पहुंचा है, वहां के रेलवे मंत्री तक पहुंचा है, तभी वो लोगों ने हम लोग से मिलने के लिए बुलाया। तो विद्यार्थी को परेशान नहीं होना है, अपना Twitter कैंपेन जारी रखना है और दो तीन दिन बस वेट करना है। कुछ बढ़िया गुड न्यूज आपको रेलवे के वेबसाइट से निकल के आएगा, जल्दी ही नोटिस आएगा। इसलिए आप अपना पढ़ाई जारी रखें, Twitter कैंपेन जारी रखें और उम्मीद है कि वैकेंसी बढ़ेगा और साथ ही साथ कैलेंडर भी जारी होगा।
सर लड़के लगातार बोल रहे हैं कि अब मान नहीं सकते हैं, हम लोग को लगता है क्रांति करना पड़ेगा। क्या कहिएगा उन लड़कों को सर कि कितना वो धैर्य बांधे और उसके गुरुजी थे आप लोग सर, इतना कुछ सर आप लोगों के ऊपर सारा कुछ डिपेंडेंट, एक नेतृत्वकर्ता के रूप में अपने गुरुओं को देख रहे हैं, क्या सर संदेश देंगे उन लोगों को, क्या कुछ बातें हुई और कितना सर इससे आश्वासन मिला है कि हाँ सब कुछ सही हो सकता है?
नहीं, छात्रों का देखिए मांग जायज है और धैर्य की जो एक सीमा थी उसको पार कर गया। छः साल बहुत लंबा टाइम होता है छात्रों को तैयारी करते, तो उनकी दर्द को हम लोग समझते हैं और बच्चे तो परेशान हैं ही, पर हम लोग जो आज मिले, जो आश्वासन मिला हम लोगों को, इसमें बहुत कुछ हम उम्मीद कर सकते हैं कि कुछ बढ़िया हो, बढ़िया होगा। और ये 26 जनवरी से पहले ही आ, कोई ना कोई नोटिफिकेशन आएगा जिस पहले, हाँ, और ये हम उम्मीद कर रहे हैं जैसा आश्वासन हम लोगों को मिला है।
छब्बीस जनवरी से पहले आ जाए। पहले। कल तक वेट एंड वॉच।
कल तक चूंकि सारे मंत्री लोग तो उधर रहेंगे, आप जानते हैं प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है राम जी का, तो उधर है, आज संडे ही है, तो उसके बाद ही इस पर सारी चीजें होंगी। लेकिन बच्चे अपना संघर्ष जारी रखें ऑनलाइन। हम ये नहीं कहेंगे कि आप रोड पे उतर के अभी दंगा हुड़दंग या रैली आप कर दीजिए, ऐसा करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है।
लेकिन ऑनलाइन प्रोटेस्ट को जारी रखना,
लेकिन ऑनलाइन प्रोटेस्ट को जारी ही रखना है, क्योंकि आपकी आवाज ही वहां पहुंचा है वो मंत्री जी के कान तक, रेल मंत्री के कान तक, यहाँ तक कि मोदी जी को भी सब बात पता हो गया है, तभी हम लोगों को बुलाया गया है, नहीं तो हम लोग को काहे बुलाया जाता। बात ऊपर तक गई तभी हम लोग को बुलाया गया है। हम लोग को कह के नहीं गए थे कि हम आ रहे हैं आ रहे हैं, हम लोग को बुलाया गया था और ये जानने के लिए कि भाई बच्चों की क्या समस्या है, क्या डिमांड है। तो हम लोगों ने सारी चीजें रखी है बच्चों का कि भाई एज में छूट मिलना चाहिए, वैकेंसी आप पाँच हजार छह सौ दीजिएगा, छह साल वेट करवा के तो इससे काम नहीं चलने वाला है। हमेशा एलपी के साथ टेक्नीशियन को जोड़ के दिया जाता था। तो इस सारी चीजें हम लोगों ने आगे का कैलेंडर जारी होना चाहिए।
आगे का कैलेंडर भी देना पड़ेगा, आगे का कैलेंडर होना चाहिए।
तो तमाम चूंकि हम सब साथी थे तो वहां पर सब लोगों ने अपनी बात को रखा और उसको नोट भी किया गया है और कहा कि भाई ठीक है दोबारा हम इसको करते हैं। तो
सर आ, आगे कब क्या कुछ मिलने के लिए बुलाया गया आप लोग को, या फिर सर ऐसा क्या मतलब कुछ लिखित दिया गया है कि नहीं वैकेंसी को बढ़ाएंगे, या फिर आप लोग शांत रहें, ऐसा कुछ?
नहीं नहीं, कोई भी इस तरह का जैसे जो महत्वपूर्ण निर्णय लेना होता है कि ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट गए तो आपको तुरंत लिखित दे दिया जाएगा, सबका एक प्रोसेस होता है, उस बात को समझना भी होगा। रेलवे अधिकारियों के द्वारा टीचर को बुलाया जाना ही बच्चों की सफलता का पहला पायदान पे समझिए कि पहला पायदान वो पास कर चुके हैं, यानी कि आपकी बातें संबंधित अधिकारी या मंत्रालय या जहां भी पहुंचाना चाह रहे थे बेहतर तरीके से पहुंच पाई आपकी बात को। इस बात बहुत ज़्यादा हेल्प किया और उन्होंने ये आश्वासन भी दिया, दो तीन दिन चार दिन का टाइम उन्होंने लिया, क्योंकि अभी पूरा देश बिजी है कल के प्रोग्राम को लेकर के, तो स्वाभाविक है कि अधिकारी मंत्री सब उसमें बिजी हैं और निर्णय तो मंत्री को ही लेना है और उच्च शीर्षस्थ प्रधानमंत्री लेवल से निर्णय ये लेना है, ये बहुत महत्वपूर्ण निर्णय होना है।
Twitter कैंपेन ने बहुत हेल्प किया है,
तो इसे लेकर के उनके द्वारा कहा गया कि सर दो से तीन दिन इस सारे प्रोसेस में कम से कम लगेंगे, इसे लेकर के दो से तीन दिन का समय आप लोगों से हम हम लोग मांग रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी सफलता इस बात को लेकर के माना जाए, हम लोग जो बरसों से लगातार एग्जाम कैलेंडर की बातें कर रहे थे उस पर थोड़ा सा आश्वासन मिला है कि अब हाँ, एग्जाम कैलेंडर पर आश्वासन मिला है कि अब प्रत्येक साल रेलवे की वैकेंसी अकॉर्डिंग टू कैलेंडर आपकी दी जाएगी, ऐसा भरोसा दिया गया।
एग्जाम कैलेंडर पे मिला है सर?
हालांकि अभी हम लोग को इस पर हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं है जब तक कि लिखित रूप में ये बातें निकल करके सामने नहीं आती है, क्योंकि इस तरह का भरोसा हमने बहुत देखा है इससे पहले भी। लेकिन कोई भी प्रोसेस है, समझना होगा, सभी को इस बात को समझना होगा कि दो तीन दिन का समय देना ही उचित रहेगा। इसलिए करके हमको लगता है कि तेईस चौबीस तक वेट कर लिया जाए और चौबीस पच्चीस तक में निश्चित रूप से कुछ न कुछ, चूंकि इतना जो अभी रिव्यू लिया जा रहा है, हम लोग को बुला के पूछा जा रहा है, ये एक तरीके से स्टूडेंट का मत ही जानने का प्रयास किया जा रहा है कि आखिर स्टूडेंट क्या चाहते हैं, क्योंकि पिछला जो इतना बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था जनवरी दो साल पहले, तो उनको उनके जहन में पूरी तरीके से ये बात बैठा हुआ है। इसलिए करके वो ना तो सरकार चाहती है ना हम लोग भी चाहते हैं कि बातें वहां तक पहुंचे, उससे पहले ही इसका निदान निकाल निकल जाए और अच्छी खासी खासी संख्या में वैकेंसी आए, तो इससे बढ़ करके कुछ भी हम लोगों की मांग नहीं है।
सर कह रहे हैं कि वो अगले वर्ष भी आएगी, फिर अगले वर्ष आएगी, तो मतलब कह रहे हैं कि लगातार वैकेंसी आएगी तो वैकेंसी का मगर मान मनोबल करने का कोशिश किया जाए सभी गुरु जी को कि नहीं अगले साल आएगी, अगले साल आएगी, तो फिर मान जाएंगे सर।
जैसे ऐसा कुछ हम लोग मान नहीं रहे हैं। अगर वो लिखित में इस बात का प्रॉमिस करते हैं और अपना कैलेंडर जारी करते हैं अगले पाँच साल का या अगले तीन साल का, तभी कुछ हो सकता है। और ई वैकेंसी को पिछला हिसाब के से देना पड़ेगा। ई नहीं होगा कि छप्पन सौ दे दिया, फिर छप्पन सौ अगला साल देंगे, फिर चुनाव हो जाएगा, फिर आप वैकेंसी नहीं दीजिएगा। पिछला जो छह साल से नहीं दिए वो अभी दीजिए, आगे तीन साल का कैलेंडर भी आपको अभी देना पड़ेगा।
कैलेंडर भी दीजिए, इसमें वैकेंसी भी ऐड करिए,
ड्राइवर के साथ टेक्नीशियन
वैकेंसी भी ऐड कीजिए और ड्राइवर के साथ टेक्नीशियन को भी जोड़ना पड़ेगा। जब दोनों का एग्जाम सेम है तो आप ये काहे कह रहे हैं कि उसका देंगे, अभी दीजिए। जब दोनों का एग्जाम सेम है, आप एग्जाम एक तो आप लेते नहीं है, आप दो का एग्जाम लीजिएगा।
और ये सब बात वहाँ रखा गया है, ये हम
ये सब बात वहां
और और ये भी आश्वासन देखने को मिला कि सिर्फ ड्राइवर और टेक्नीशियन की ही वैकेंसी नहीं बल्कि रेलवे जेई की वैकेंसी की भी बात हुई और रेलवे के अन्य पोस्ट की भी वैकेंसी की बातें हुई है।
लोग अभी मांग नहीं कर रहे, वहाँ सब हुआ।
तो ये ऐसा बताया जा रहा है कि 10 से 15 दिन के अंदर में अन्य वैकेंसी भी जो अलग अलग पोस्ट की वैकेंसी है वो भी देखने को मिलेगी।
भी आ जाएंगे
दूसरे पोस्ट के लिए वैकेंसी।
हंड्रेड परसेंट। आपको जेई का भी जितना सेफ्टी कैटेगरी का वैकेंसी है वो सब आपको देखने को मिलेगा।
रेलवे जेई वगैरह के लिए भी आएगी।
It may be कि ग्रुप डी अगर हम लोग सही तरीके से अच्छे से लड़ाई लड़ते हैं, Twitter कैंपेन करते हैं, सोशल मीडिया पे अच्छे तरीके से हम लोग हैंडल करते हैं, अच्छे से अपनी बातों को पहुंचाते हैं संवैधानिक तरीके से, तो हो सकता है ग्रुप डी की भी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी, जेई की वैकेंसी मिलेगी, एई की वैकेंसी मिलेगी। सारी वैकेंसियां हो सकता है कि इसी महीने में या अगले महीने के फर्स्ट वीक तक आने की प्रबल संभावना है।
नहीं, इसलिए तमाम छात्रों से मेरा निवेदन भी है, आग्रह भी है कि दो से तीन दिन वेट करें। जब आश्वासन दिया गया है, परिस्थिति आप समझ रहे हैं, मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होगी, वैकेंसी निश्चित रूप से आएगी ऐसा। और सबसे बड़ी बात है, एक चीज़ हम जो हम कहना भूल रहे थे कि एक बात पर और चर्चा हुई कि सिलेबस को के रिगार्डिंग थोड़ी सी चर्चा हुई कि सिलेबस के बारे में रिव्यू भी लिया जाएगा छात्रों का, जैसे छात्रों का ही रिव्यू हम लोगों के माध्यम से जल्द ही लिया जाएगा।
हम्म, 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 हम्म। हम लोगों से बुलाकर, हाँ।
तो ये एक बड़ा सा संकेत है कि मैं भी कि थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव भी संभव हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, जो भी होगी क्या ये सिलेबस संतोषजनक है, इसी बात पर आगे चर्चा एक बार और होनी है।
तो देखिए ये सभी गुरुजी लोग थे पटना के जो अभी मिले थे रेलवे बोर्ड अधिकारियों से, और क्या कुछ बातें हुई आपने सुना, बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे मुद्दे पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिखिएगा। आपसे मिलेंगे बहुत जल्द Onduty पर ही। Jai Hind.